हाई फ्रेंज वेल्कम तू मय चैनल तो आज मैं आपके लिए कराई हूँ निहारी मसाला की रेजिपी जिससे बनाओगी कुछ इस तरीके के निहारी नेक्स्ट वीडियो में तो पहले आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इसको बनाने के लिए जो मसाला मस्तमाल करेंगे यानि कि निहारी का मसाला, वैसे तो आजकल बहुती instant packets मिल जाते हैं निहारी मसाला के, लेकिन अगर मैं आपके साथ वीडियो शेयर करूँ और उसके बाद उसमें मसाला ना शेयर करा जाए, तो फिर निहारी बनाने का कोई मज़ा नहीं आएगा, और ट्रस्ट मी गाईज, य मैं रहती हूँ दुभई में जैसा आप सब जानते हैं, तो यहां पर कुछ एकाद मसाला ऐसा होता है, जो मुझे अवेलेबल नहीं होता, लेकिन फिर भी मैं निहारी बहुत बनाती हूँ अपने घर पर, तो मैंने ये वीडियो कनवर्ट करी है, और इसमें इसे मसाले जो बहुत ही असानी से मिल जाएं, और साय का भी बिलकुल नहारी का उसका बरकरार रहे, तो शुरू करते हैं, फटाफट से प्रिपेर करते हैं, ये बढ़िया सा मसाला, तो सबसे पहले इसके लिए मैंने लिया है, ये एक टेबल स्पून कोरियंडर सीड याने की साबुद ध इसके अलावा इसमें एड़ कर रहे हैं, क्लोफ्स याने की लॉंग पांस से छे, सासा ब्लाक काडेमम याने की बड़ी इलाइची दो, सासा जावेतरी याने की मेस दो से तीन स्प्रिग्स लियांस की मैंने, दालचीनी एक से दो टुकडे, सासा बदियान का फूल याने की स्टार अनीस एक से दो, बे लीफ याने की तेज पत्ता दो से तीन, हरी लाइची याने की ग्रीन काडेमम चार से पांच, ब्लाक पेपर याने की काली मिर्च आट से दस, नटमेग याने की जायफल एक चोथाई, नाइगला सीच याने की कलोंजी हाफ टीस्पून, पॉमग्रेनेच सीच याने की अनार दाना, एक टीस्पून, होल रेड चिली याने की साबुत लाल मिर्चे, चार से छे, इसके अलावा नमक, एक चममच, जिंजर पाउडर याने की सौट, एक टेबल स्पून, और लाल मिर्च का पाउडर, एक टेबल स्पून, तो ये सब खड़े मसाले मैंने करने हैं, अब ड्राय रोस, तो मैंने एक पैन में सारे खड़े मसालो को अड़ कर दिया है, हलका सा इने भूनेंगे, कुछ सेकिंद्स के लिए कहिए, इनका कलर बिल्कुल चेंज नहीं होना चाहिए, और फिर इसको मैंने ब्रेंडर में चला कर इस तर कर दे, और अब इसमें मैं एड़ कर रही हूँ, यह हाफ टी स्पून हल्दी यानि कि टर्मरिक पाउडर, पहले मैंने आपको हल्दी इसलिए नहीं बताई थी, क्योंकि हल्दी एड़ करना निहारी मसाला में बिल्कुल ऑप्शनल है, बहुत से लोग हल्दी प्रेफर नही करते हैं, जिसे इंगलेश में लॉंग पेपर बोला जाता है, लेकिन क्योंकि यहां पर वो मुझे इजली अविलेबल नहीं थी, इसलिए मैंने बहुत ही कन्वीनियेंट जो इजली अविलेबल मसाले हैं, उनको ही यूज करके क्रिएट किया है, यह बहुत ही इजी सिंपल मसाला बना कर देखिए, यह एक किलो मटन के लिए है मसाला, आप एक बार ठ्राइ करेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस से कितनी बढ़ी निहारी बन कर आती है, और नेक्स वीडियो मेरी देखना ना भूले, जिसमें मैं निहारी की रेसिपी लेकर आऊंगे आपके लिए अगर आपको यह मेरी रेसिपी जाती हैं पसंद तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुर मत भूलिए, साथ सथ अगर मेरी यह वीडियो आपको पसंद आईए, तो इसे लाइक करना मत भूलिए, थैंकियो सो मच फॉर वाज़िग, हाव लवली दे, गॉड ब्लेस, बबाएं तेक कर